Hello everyone. Okay, so आज हम करेंगे Averages के कुछ practice questions. So first question है, the batting average for 27 innings of a cricket player is 47 runs. तो पहली 27 इनिंग्स में 47 का एवरेज है। His highest score in an inning exceeds his lowest score by 157. Highest और lowest score के बीच में जो डिफरेंस है वो 157 रन का है। If these two innings are excluded, the average score of the remaining 25 inning is 42, right? तो find his highest score in the inning. तो हम ऐसा ही कर लें, एक जनरल फॉर्मूला आपके लिए काम कर सकता है कि देखो मैं यहां अगर लिख दूं कि न्यू एवरेज, कभी भी ऐसा चेंज हो तो new average is equal to old average, जो भी आपकी पहले एवरेज थी, into old number, number means number of observations, plus minus जो वेरिएशन करो, जो चेंज करो आप, right, divided by new number. आप इस, इस कंसेप्ट से वैसे लॉजिकली भी इसको हैंडल कर सकते हैं, बट इससे आपके सारे ये वाले वेरिएशन वाले क्वेश्चन हो जाते हैं, आप इससे कर सकते हैं। जैसे वो कह रहा था कि, अ, न्यू एवरेज जो उसने बताई 42 है, राइट, 25 इनिंग जो रिमेनिंग रह गई है उनकी न्यू एवरेज 42 है। पहले ओल्ड एवरेज थी 47, पहले नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन थी 27, 27 इनिंग्स थी। इसमें से क्या हुआ, दो इनिंग गई, हमें हाईएस्ट स्कोर निकालना है, तो एक इनिंग हाईएस्ट वाली माइनस करनी है, एक हाईएस्ट माइनस 157 वाली, ये दो इनिंग माइनस कर दी, राइट। तो आपके वेरिएशन क्या है, दो नंबर हटा दिए, हाईएस्ट और हाईएस्ट माइनस 157, तो इन दोनों को हटा के बाकी 25 जो ऑब्जर्वेशन रह गई, new number means new number of observation, तो 25 इनिंग का एवरेज 42 आ रहा है। तो यहां से आप हाईएस्ट नंबर निकाल सकते हैं, 25 इंटू 42, ये हो गया आपका 1050, राइट, और 47 इंटू 27 हो जाएगा, 27 इंटू 7 कितना हो गया, अ, 189, 27 इंटू 4 108 एंड 18, तो ये आपका माइनस टू एच आ जाएगा और प्लस 157। तो आपको अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो टू एच इक्वल टू ये 12 और 1 13, 14, 57 एंड 19, 26, तो माइनस 1050। तो ये हमारे पास आ गया कितना, Six thirty seven, three seven six, right. तो इसको h को लेना है तो डिवाइड बाय टू भी कर दो, तो ये हमारे पास आ गया 188, राइट। ये आपका आंसर आ गया। तो मैंने ना सीधा बिना ज्यादा दिमाग लगाए सीधा फॉर्मूले में पुट कर दिया। तो ये फॉर्मूला एक यूनिवर्सल फॉर्मूला आपका बन जाता है, जहां पे भी आप कुछ वेरिएशन करते हो, कोई बीच में ऐड कर दिया फिर एवरेज चेंज हुई, कोई रिमूव कर दिया एवरेज चेंज हुई, या कोई चेंज हो गया रिप्लेस हो गया एवरेज चेंज हुई, तो उन सब में ये काम कर सकता है, राइट। इसी फॉर्मूले पे मैं आपको और क्वेश्चन करके दिखाता हूं, तो ये आप ऐसे कर सकते थे। ओके, let's see, next पे आ जाते हैं। The weighted arithmetic mean of the first n natural number, ये थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन था। Weighted arithmetic mean, weighted mean होता है जितना वेट, जैसे the weights being corresponding numbers, तो n first n natural number है और हर एक का वेट है वही कॉरस्पॉन्डिंग नंबर, यानी कि वन का वेट है वन, टू का वेट है टू, थ्री का वेट है थ्री, ऐसे करके n का वेट है n और इनका मुझे वेटेड मीन निकालना है, right. Weighted arithmetic mean, weighted arithmetic mean क्या होता है, वेट को मल्टीप्लाई करना पड़ता है आपको। तो यहां हो गया, पहला आ गया वन इंटू वन, फिर आ गया टू इंटू टू, फिर आ गया थ्री इंटू थ्री, तो ऐसे कर करके आपका सम हो गया टोटल एन इंटू एन, यानी कि sum of first n squares, squares का सम हो गया, right, divided by number of terms. अब नंबर वेट का सम जो है उससे डिवाइड करते हैं, तो वेट था आपका one plus two plus three up to n, so one plus two plus three up to n. तो ऊपर है आपका sum of squares, sum of squares होता है n into n plus one into two n plus one by six, ये सम ऑफ स्क्वायर्स का फॉर्मूला होता है, right, first n natural numbers के स्क्वायर्स का सम। और एन तक का सम क्या होता है, n into n plus one by two, तो इसमें n into n plus one आपका पूरा कट गया और टू से ये थ्री, तो आपके पास आ गया two n plus one by three, right. ये सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो गया, राइट। इसको कई बार हम ना ये अगर आपको आंसर भी चेक करना हो, ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि ये कितना मुश्किल है, आप सिर्फ दो नंबर ले लो, ऐसा ले लो कि दो ही नंबर हो, वन और टू, इसका वेट वन, ये एक बार लेना है, इसको दो बार लेना है, यानी कि वन प्लस फोर फाइव हो गया टोटल, और इसका वेट था वन, इसका टू, तो वन प्लस टू थ्री से डिवाइड किया। तो जब आपने एन को टू लिया तो आपका आंसर ये आना चाहिए, तो वो आंसर चेक कर लो कहीं पे, एन को टू लेने से फाइव बाई थ्री आता है, नहीं, यहां two into three by six ये भी वन आ जाएगा, तो ये भी नहीं है, राइट। ये two into three into two into two four plus one five by six, तो ये फाइव आ रहा है, तो ये भी नहीं है। बट यहाँ टू पुट करोगे तो two plus two, two into two four plus one five by three, ये आ रहा है फाइव बाई थ्री जो हमारा यहाँ बन रहा था। तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। आप कोई भी एन के लिए वन टू थ्री ऐसे वैल्यू पुट करके देख सकते हैं तो उसी से आ जाएगा, राइट। वन अवॉइड करो, वन में आपका डी ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, सी भी करेक्ट हो जाएगा। वन के लिए चेक नहीं करना चाहिए, टू थ्री ऐसे चेक करना चाहिए। ओके, चलो नेक्स्ट पे आ जाओ। अब वो जो पहले मैंने फॉर्मूला लिखवाया था उसको वापस याद करेंगे। Finding the average marks of a class, Vikas marks were wrongly entered as 98 in place of 89। तो कुछ रॉन्ग एंट्री हो गई थी। Due to this error the average marks of the class were 0.25 more than the actual mark. What is the number of student? वैसे तो इसको सिंपल सीधा कह सकते हैं कि अगर एरर की वजह से कितना हुआ, 89 से 98 ऐड कर दिए थे, मतलब 9 ज्यादा हो गया था टोटल। तो टोटल अगर 9 ज्यादा हो गया था तो एवरेज में 0.25 ज्यादा हुआ, तो एवरेज में 0.25 ज्यादा हुआ into number of student must be equal to nine, क्योंकि टोटल में 9 ज्यादा हुआ। तो n must be equal to, ये वन बाई फोर ही लिख लो इसको, तो n must be equal to 36, तो n क्या हो जाएगा 36, राइट। अदरवाइज वो फॉर्मूला लगाते तो थोड़ा लेंदी हो जाता। उसमें क्या होता कि एवरेज आपकी 0.25 ज्यादा हो गई, राइट। तो new average is a plus point two five, पुरानी एवरेज थी ए, पुराने नंबर थे n, right, number of student n थे, वो तो नंबर ऑफ स्टूडेंट तो एन ही रहेगा। और वेरिएशन हुआ कि मैंने 98 ले आया इन प्लेस ऑफ 89, तो ये रिप्ले ये आपका वेरिएशन था, और नंबर ऑफ स्टूडेंट एन ही है। तो यहां पे हो गया, अगर मैं इसको सॉल्व करूंगा तो a n plus point two five into n equal to a n plus nine, तो ए एन ए एन कट गया, ये वहीं पे आ, आ गई बात point two five equal to nine जो हमने यहां सॉल्व किया था, राइट। सेम चीज आ गई वापस, 36 आ जाएगा, राइट। ओके, तो ये क्वेश्चन आप अपने आप ट्राई करेंगे। ये क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क क्वेश्चन बना देता हूं इसको, तो इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में करेंगे। ओके, सिंपल होता है एवरेज का चैप्टर। एवरेज आप डायरेक्टली कर सकते हैं, इक्वल शेयर मेथड से कर सकते हैं, लॉजिकली सोच के भी कर सकते थे। ओके, चलो इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में देंगे। So see you in the next session. Bye bye, नमस्ते, जय हिंद, थैंक यू।